सो, दोस्तों आप लोगों के लिए लेकर आए dodge charger और बहुत खूबसूरत ये गाड़ी है। हम इस वक्त आए vintage car show दो हज़ार चौबीस के अंदर और दिखाते हैं आपको उस ज़माने की one of the beautiful muscle car जो कि आज भी वैसी की वैसी आइकॉनिक दिखती है। सबसे पहले अमित भैया की ये कार है। सो अमित महेश्वरी जी जो हैं, he have a great collection of these kind of amazing artistic cars. So सबसे पहले बीचों बीच आपको कुछ इस प्रकार का लोगो देखने को मिलता है और उसके साथ में राइट हैंड साइड आपके पास में dodge की यहाँ पर ब्रांडिंग, सेम टाइम फ्रंट के अंदर आपको यहाँ पर डुअल ग्लासेस मिलते हैं बहुत ही खूबसूरत, और उसके साथ में यहाँ पर जैसे आप नीचे की तरफ देखेंगे वैसे ही आपको पार्किंग लैंप्स देखने को मिलते हैं। ये जो लुक है ये आज भी भाई साहब वैसे का वैसा खूबसूरत है। बहुत लो टू the ground ये कार आपको मिलती है एंड सेम टाइम बहुत ही ज़्यादा बड़ा इसका आपको जो फ्रंट बोनट है वो देखने को मिलता है, क्योंकि इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा पावरफुल इंजन है। सो आप समझ सकते हो ना, इतने बड़े इंजन को फिट करने के लिए एक बड़ी साइज़ की आपको गाड़ी तो चाहिए चाहिए। सेम टाइम जैसे आप साइड में देखते हैं वैसे ही कुछ इस प्रकार से indicators देखने को मिलते हैं और कुछ इस प्रकार की स्टील रिम्स, और उनके साथ में I guess ये उस ज़माने में डिस्क ब्रेक मिल रहे होते थे।
I request all the visitors to please join us nearby the main gate. जिस तरीके से कार ओनर्स अपनी कार्स का ध्यान रखते हैं, आप सभी अपनी फैमिली का ध्यान रखते हैं, उसी तरीके से हम आपको उनसे मिलवाना चाहेंगे जो जयपुर का ध्यान रखते हैं।
अब जैसे आप इस तरफ देखेंगे वैसे ही बहुत ही बड़ी साइज़ का आपको इसके अंदर डोर मिलता है। डुअल डोर सेटअप के साथ में कार मिलती है और उसके साथ में यहाँ पर आपको मिलते हैं कुछ इस प्रकार के दिखने वाले O R V M.
The Police Commissioner of Jaipur, our guest of honour, arriving within a short while.
अब इसमें खास बात यह है कि जब आप इस कार को देखते हो तो एक चीज़ नोटिस करोगे जो कि नॉर्मल कार में आपको नहीं देखने को मिलती, वो है इसकी रूफ।
सभी का ध्यान मैं चाहूंगा हमारे मेन गेट की तरफ।
अब जैसे आप रूफ देखेंगे इसकी रैप्ड, रैप्ड मतलब प्रॉपरली फैब्रिक में रैप्ड आपको पूरी की पूरी रूफ देखने को मिलती है। बहुत खूबसूरत टेक्सचर है और मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पूरा के पूरा जो पुरानी कार का भी कलेक्शन देखोगे तो ऐसे कस्टमाइजिंग एलिमेंट आपको थोड़े से कम देखने को मिलते हैं। सेम टाइम बहुत ज़्यादा खूबसूरती एनहांस करने के लिए ये जो ब्लैक कलर की इसके ऊपर पूरी की पूरी डिटेल्ड स्ट्रैप आपको देखने को मिलती है, इससे इसका लुक और ज़्यादा एनहांस हो जाता है। पीछे की तरफ आप देखेंगे तो हालांकि बैठने के लिए इसमें टू रो है, मगर यहाँ से जब आप देखोगे तो आपको ऐसे लगेगा कि ये सिर्फ टू सीटर कार है। जैसे आप पीछे की तरफ देखते हो वैसे ही बहुत ही ज़्यादा एरोडायनेमिक आपको शेप देखने को मिलती है, एयर वेंट और उसके साथ में यहाँ पर स्पीकर लगाने की ग्रिल मिलती है। बहुत बड़ा पीछे की तरफ आपके पास में स्पेस है जिसमें आप सामान रख के इधर उधर क्रूज करते हुए कहीं पर भी जा सकते हो। अब जैसे आप यहाँ से देखोगे वैसे ही कुछ इस प्रकार का आपको लुक देखने को मिलता है।
Ladies and gentlemen, this year we are celebrating twenty-five years silver jubilee celebration.
इस तरफ आपके पास में टेल लैंप और रिवर्स जो lamp है वो देखने को मिलता है, और इस तरफ जब आप देखोगे तो charger dodge डिवीजन की आपको यहाँ पे ब्रांडिंग देखने को मिलती है।
nineteen ninety-six में पहला इवेंट हुआ था और जब पहला इवेंट हुआ था तो सिर्फ दस कार्स थी।
कमेंट करके मुझे बताना कि इसका लुक आपको कैसा लगा और कैसा फील। अब हल्का सा आपको यहाँ से दिखा देते हैं। अब सबसे पहले एक तो इसके जो सीट अरेंजमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा फ्लफी कंफर्टेबल सीट्स है।
आप देख सकते हैं, आप आप सभी के सामने एक सौ बीस कार्स है, चमचमाती हुई ब्यूटीज।
उस ज़माने में हर कार में वैसे भी अच्छी आती थी। पीछे की तरफ आप देखते हो तो पीछे दो लोगों के बैठने के लिए, बल्कि दो से ज़्यादा भी बैठ सकते हो, मगर sports car mean sports car. पीछे की तरफ आपके पास बहुत सारा स्पेस मिलता है।
आप चाहे तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज को भी इनवाइट कर सकते हैं, सभी के लिए एंट्री है।
जैसे आप इस तरफ देखते हैं वैसे charger की आपको यहाँ पर ब्रांडिंग देखने को मिलती है अलग से, ताकि आप भूले ना कि you own a charger. और जैसे आप यहाँ पर देखोगे वैसे ही nineteen seventy one manufactured U S A आपकी ये गाड़ी है, dodge charger, और अमित महेश्वरी जो है उनकी ये गाड़ी है।
आज डे वन में ये सारी चमचमाती हुई कार्स आप सभी की निगाहों के सामने और डे टू में कल मॉर्निंग में होगी एक drive to Jaipur polo final match.
अब उस तरफ से दिखाते हैं आपको कि इसका स्टीयरिंग दिखता कैसा है।
अब दोस्तों इस तरफ जब आप देखोगे तो आपकी सीट को फोल्ड करने के लिए यहाँ पर आपके पास एक क्रोम बटन है और उसके साथ में आप आगे सीट की तरफ फोल्ड कर सकते हो।
बस एक या दो मिनट में आप सभी के बीच आने वाले हैं।
सेम टाइम जो स्टीयरिंग है उस पर बीचों बीच dodge की ब्रांडिंग है। अब यहाँ क्या आपकी बहुत सारी गाड़ियाँ हैं और वो भैया थोड़े से दूर है, तो we'll try कि हम किसी और कॉन्टेंट के अंदर इस गाड़ी का डिटेल्ड एक्सपीरियंस बनाएं। अमित महेश्वरी भैया जो हैं, इनकी हमने इससे पहले जो एम जी की कार थी उसके ऊपर blog बनाया था और वो तो मतलब piece of art है।
So once again we would like to welcome you all Vintage and Classic Car Exhibition and Drive.
सो पीछे की तरफ यहाँ पर जो खड़ी है इस गाड़ी का हमने पहले व्लॉग बनाया था और अगर आप हमें कमेंट करके बोलोगे तो हम इसी प्रकार से बहुत सारा इन्फॉर्मेटिव कंटेंट आप लोगों के लिए लेकर आते रहेंगे। मगर उससे पहले आप लोग चैनल subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि अगला व्लॉग हम कौन सा बनाएं। तब तक स्टे हैप्पी, स्टे हेल्दी, जुड़े रहो हमारे एडवेंचर में।